कि यहां पर दो टर्म आपका हो गया जिसे ट्राइनोमिल के बाद इसमें तीन टर्म होगा कि इसमें कितना टर्म होगा तो थीरी टर्म होंगे कौन सा गया जिसे एक्जामपल है तो टू एक्स हो गया प्लस य प्लस शिक्स यहां पर देखिए तीन टर्म है एक टर्म यह हो गय तर्म होना चाहिए जैसे कि अगर इस को डिनमील का निचे एग्जामपल लेता है अगर को डिनमील का एक्जामपल रहे जो गए 2xy Y of X plus 6 Y of Y इसमेह नहीं सोबनँ में कोहकर हैं फोलिनोमिय क्या होता है कि इसमेहे । ढूसला हो Nne इसमेहेंए 2 थां होना चाहिए इसमेहेंरे 2 थां होना चाहिए तो इसको kalian नोमिय है और 20 से ज्यादा था है कि सकता है कि यहां सब्सटेशमेंट में 31 कि जो बाइनोमियल हो गया, बाइनोमियल हो गया, आपका ट्राइनोमियल हो गया, क्वाडिनोमियल हो गया, ये सारे जो हो गया, वो पोलिनोमियल कहलाएगा, लेकिन मोनोमियल जो है, वो पोलिनोमियल नहीं कहलाएगा, क्यों? क्योंकि मोनोमियल में एक ही टर्म होता है, लेक नहीं आएगा लेकिन ये बाइनोमियल आ सकता है, पोलिनोमियल, ट्राइनोमियल पोलिनोमियल हो सकता है, कोडिनोमियल पोलिनोमियल हो सकता है, ठीकिन न, तो ये सारे टर्म्स में पोलिनोमियल हो सकते हैं, लेकिन मोनोमियल नहीं होगा, देकि मोनोमियल में एक ही टर्म है, ठ